हेलो, स्वागत है आपका फ्री जीके के चैनल पे। मेरा नाम है किरण भाबर। आज के इस वीडियो में हम जनवरी मंथ का कंप्लीट करंट अफेयर कवर करने वाले हैं। टॉप 100 एमसीक्यूज हम कवर करेंगे। सारे क्वेश्चन के आंसर मैं आप लोगों को डिटेल में कवर करवाऊंगी। आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपके आने वाले एग्जाम के लिए, तो वीडियो को ध्यान से ज़रूर पूरा देखिएगा। लास्ट में क्वेश्चन आप सभी लोगों से मैंने पूछा है, जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके आने वाले एग्जाम में 100% चांसेस है कि यहाँ से क्वेश्चंस ज़रूर पूछे जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तीसरा ऑरेंज फेस्टिवल 2023 कहाँ मनाया गया? यह मनाया गया है कोहिमा में। देखिए, नागालैंड में तीसरा वार्षिक ऑरेंज फेस्टिवल 2023 कोहिमा जिले के रुसोमा गांव में शुरू हो गया। दो दिन के इस महोत्सव का आयोजन बागवानी, कृषि, ग्रामीण विकास, भूमि संसाधन विभाग और कोहिमा स्मार्ट सिटी के सहयोग से किया जा रहा है। आगे बढ़ नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेवेंटी फोर्थ गणतंत्र दिवस 2023 की पूर्व संध्या पर पद्म पुरस्कार 2023 के तहत 6 पद्म विभूषण, 9 पद्म भूषण और कितने पद्मश्री देने की घोषणा की गई है? कितने पद्मश्री देने की घोषणा की गई है 2023 में? 91। देखिए, 2023 के लिए राष्ट्रपति ने कुल 106 पद्म पुरस्कारों को प्रदान करने की मंजूरी दी है। इस सूची में 6 पद्म विभूषण हैं, 9 पद्म भूषण है और 91 पद्मश्री शामिल है। याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यह क्वेश्चन। आपके एग्जाम में 100% चांस है कि यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 24 जनवरी राष्ट्रीय बालिका दिवस किस महिला के सम्मान में मनाया जाता है? यह मनाया जाता है श्रीमती इंदिरा गांधी जी के सम्मान में। देखिए, हर साल 24 जनवरी को बालिका दिवस मनाने की सबसे बड़ी वजह भारत की पहली प्रधानमंत्री बनने वाली श्रीमती इंदिरा गांधी से जुड़ी हुई है। 24 जनवरी 1966 को पहली बार बतौर प्रधानमंत्री पूर्व प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी ने अपना कार्यभार भी संभाला था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नागरिक उड्डयन महानिदेशालय डीजीसीए के नए महानिदेशक कौन बने हैं? किसे बनाया गया है? विक्रम देवव्रत को बनाया गया है, देवदत्त को बनाया गया है। देखिए, 28 फरवरी 2023 को विमानन नियामक के प्रमुख के रूप में कार्यभार ये संभालेंगे। वह डीजीसीए प्रमुख अरुण कुमार की जगह लेने वाले हैं। किसे बनाया गया है अभी नागरिक उड्डयन महानिदेशालय के नए महानिदेशक विक्रम देवदत्त को। आगे बढ़ते हैं, 23 जनवरी को 23 जनवरी को पराक्रम दिवस किनकी जयंती पर मनाया जाता है? बताइए, किनकी जयंती पर मनाया जाता है? क्या नाम है इनका? इनका नाम है सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस, इनकी जयंती पर पराक्रम दिवस हर साल 23 जनवरी को मनाया जाता है। देखिए, 23 जनवरी को पराक्रम दिवस मनाने की वजह बेहद खास है। यह दिन सुभाष चंद्र बोस की याद में मनाया जाता है। सुभाष चंद्र बोस का सुभाष चंद्र बोस जी का 23 जनवरी को जन्म हुआ था।
इस दिन नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती मनाई जाती है, जिसे पराक्रम दिवस का नाम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की कौन सी फिल्म ऑस्कर 2023 में डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट सब्जेक्ट कैटेगरी में नॉमिनेट हुई है? कौन सी फिल्म है? The elephant whispers. The elephant whispers को नॉमिनेट किया गया है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस 2023, गणतंत्र दिवस 2023 पर कितने कर्मियों को राष्ट्रपति के अग्निशमन सेवा पदक से सम्मानित किया जाएगा? कितने लोगों को सम्मानित किया जाएगा? तो 47 लोगों को सम्मानित किया जाएगा। देखिए थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं। यह पदक मान्यता प्राप्त कनाडाई अग्निशमन सेना सेवाओं के सदस्यों को मान्यता देता है, जिन्होंने 20 वर्षों तक सेवा की थी, जिनमें से 10 वर्ष संभावित जोखिमों वाले कर्तव्यों के प्रदर्शन में सेवा की है, उनको दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिकी राज्य मैरीलैंड की लेफ्टिनेंट गवर्नर बनने वाली प्रथम भारतीय अमेरिकी कौन बनी है? करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से? ऑप्शन सी वाला, अरुणा मिलर। याद रखिएगा, अमेरिकी राज्य मैरीलैंड की लेफ्टिनेंट गवर्नर बनने वाली प्रथम भारतीय अमेरिकी है अरुणा मिलर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत, भारत सरकार ने धरती पुत्र के नाम से मशहूर मुलायम सिंह यादव को मरणोपरांत कौन सा सम्मान देने का ऐलान किया है? कौन सा सम्मान देने का ऐलान किया है? तो वह है पद्म विभूषण। पद्म विभूषण देने का ऐलान किया है। इन्हें धरती पुत्र के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडिया ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप में पुरुष एकल का टाइटल किसने जीता है? किसने जीता है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, कुनलावुत वितिदर्न्स, इन्होंने जीता है। थाईलैंड के शटलर हैं कुनलावुत वितिदर्न्स ने इंडिया ओपन का खिताब जीत लिया है। याद रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत के पहले स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम भार ओएस की सफल टेस्टिंग किस आईआईटी संस्थान ने की है? किसने की है? आईआईटी मद्रास ने की है। यह भारत का पहला स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्या नाम है? भार ओएस। इसकी सफल टेस्टिंग हो चुकी है और किस संस्थान के द्वारा की गई है? तो आईआईटी मद्रास के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भाषा के कवि नीलमणि फूकन का निधन हो गया है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, असमी। असमी भाषा के जाने माने कवि और ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित नीलामणि फूकन का निधन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिस हिपकिंस को किस देश का, किस देश का 41th प्रधानमंत्री चुना गया है?
किस देश के हैं? न्यूजीलैंड देश के हैं। याद रखिएगा, इनका नाम है क्रिस हिपकिंस। इन्हें न्यूजीलैंड देश के फोर्टी प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन बना है? कौन सा है? यह केरल का कोलम है। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन सा है? कोलम। कहाँ पर है कोलम? केरल में है। इस मुहिम की शुरुआत वैसे देखा जाए तो केरल के एर्नाकुलम जिले और कोट्टम नगर पालिका से 1980 में ही हो गई थी। 4 फरवरी 1990 को तत्कालीन प्रधानमंत्री विश्वनाथ प्रताप सिंह ने एर्नाकुलम को देश का पहला पूर्ण साक्षर जिला घोषित किया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2023 से कितने बच्चों को सम्मानित किया गया है? कितने बच्चों को दिया जाएगा? 11 बच्चों को दिया जाएगा, जिसमें से 6 लड़के हैं और 5 लड़कियां हैं। याद रखिएगा, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2023 में दिया जाएगा 11 बच्चों को, जिसमें से 6 लड़के हैं और 5 लड़कियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सेवेंटी फोर्थ गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि कौन थे? कौन थे? अब्देल, अ, अब्देल फतेह अल सीसी थे। मिस्र देश के, मिस्र देश के हैं ये। अ, भारत के सेवेंटी फोर्थ गणतंत्र दिवस समारोह में इन्हें मुख्य अतिथि बनाया गया था। अब्देल फतेह अल सीसी मिस्र देश के राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना ने किस देश के साथ संयुक्त, अ, प्रशिक्षण अभ्यास साइक्लोन वन का शुभारंभ किया है? किस देश की सेना के साथ? मिस्र देश की सेना के साथ। भारत और मिस्र की सेनाओं के बीच में अभ्यास साइक्लोन वन 14 जनवरी 2023 से राजस्थान के जस, अ, जैसलमेर में चल रहा है। यह सैन्य अभ्यास दोनों देशों की सेनाओं के बीच में अब तक का पहला संयुक्त अभ्यास है। ये पॉइंट भी याद रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल एनडीआरएफ ने कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? एटीन्थ स्थापना दिवस मनाया है। देखिए इसका काम क्या है, ध्यान से देखिएगा। हर साल राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल 19 जनवरी को अपना स्थापना दिवस मनाती रही है, क्योंकि यह 19 जनवरी 2006 को अस्तित्व में आया था। एनडीआरएफ दुनिया का सबसे बड़ा बल है जो किसी आपदा की स्थिति या आपदा से निपटने के लिए समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेवेंटी फोर्थ गणतंत्र दिवस परेड में कुल कितनी झांकियों का प्रदर्शन किया गया? कितनी झांकियां निकली थी? 23 झांकियां निकली थी। कितनी झांकियां? 23 झांकियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के कितने द्वीपों का नामकरण परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर किया गया है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह के यहाँ पर बहुत सारे छोटे-छोटे द्वीप हैं, तो इनके नाम आप ज्यादातर देखेंगे तो किसी, अ, विशेष व्यक्ति के ऊपर नाम रखा गया है यहाँ के जो द्वीप हैं। तो अभी हाल ही में 21 ऐसे परमवीर चक्र विजेता हैं जिनके नाम पर द्वीपों का नाम रखा जाएगा, है ना। ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन को।
नेक्स्ट है, भारत के नए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन बने हैं? बताइए कौन बने हैं? पंकज सिंह, पंकज कुमार सिंह बने हैं। पंकज कुमार सिंह बीएसएफ के सेवा सेवानिवृत्त डीजी पंकज कुमार सिंह को डिप्टी, डिप्टी, अ, एनएसए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? पंकज कुमार सिंह को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की R Bonnie Gabriel Miss Universe 2022 का खिताब जीत चुकी हैं? किस देश की हैं ये? ये अमेरिका देश की, याद रखिएगा। इनका नाम है आर बोनी गैब्रियल। इन्हें मिस यूनिवर्स 2022 का खिताब दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? 2023 में भारत देश आया है एटी फिफ्थ नंबर पर। भारत की रैंकिंग में वर्तमान तिमाही में 7 अंकों का सुधार हुआ है और वर्ष 2021 में ये 90 स्थान पर रहा करता था। इसकी तुलना में देखा जाए तो ये बहुत अच्छे स्थान पर आ चुका है, अब एटी फिफ्थ नंबर पर है। भारतीय नागरिक 60 देशों में वीजा मुफ्त यात्रा कर सकते हैं। इससे फायदा क्या होगा कि कुछ ऐसे देश इनकी लिस्ट में आ जाएंगे जहां पर बिना वीजे, वीजा के भी, अ, ट्रैवल कर सकते हैं, जितनी रैंक अच्छी होती चली जाएगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल के कौन व्यक्ति नासा के तकनीकी प्रमुख बने हैं? कौन व्यक्ति हैं? एसी चारणिया। एसी चारणिया बने हैं। ये भारतीय मूल के व्यक्ति हैं जो नासा के तकनीकी प्रमुख बनाए गए हैं। याद रखिएगा, एसी चारणिया इनका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीआरओ में विदेशी असाइनमेंट पर तैनात होने वाली पहली महिला ऑफिसर कौन बनी है? कौन बनी है? कैप्टन सुरभि जाखमोला बनी है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। सीमा सड़क संगठन बीआरओ है क्या? तो भारत में एक कार्यकारी सड़क निर्माण बल है जो भारतीय सशस्त्र बलों का समर्थन करता है। कैप्टन सुरभि जखमोला को दंदन प्रोजेक्ट के तहत भूटान भेजा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है? किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है? स्वामी विवेकानंद जी के जन्मदिन पर राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? 12 जनवरी को। देखिए, नेशनल यूथ डे 2023 में मनाया गया। हर साल 12 जनवरी को देश भर में राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। देश के युवाओं को समर्पित इस दिन को मनाने का एक खास मकसद है कि इस दिन स्वामी विवेकानंद जी का जन्म होता है। स्वामी जी का जन्म ट्वेल, अ, 12 जनवरी 1863 को कोलकाता में हुआ था। ये पॉइंट्स याद रखिएगा। नेक्स्ट है, गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में, अ, गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स के एटीएथ संस्करण में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म नाटक की श्रेणी का पुरस्कार मिला है? किसे मिला है?
द फैबलमैन्स को मिला है। देखिए क्वेश्चन एक और बार रिपीट करते हैं। ग्लोबल, अ, गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स के एटीन संस्करण में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म नाटक की श्रेणी का पुरस्कार मिला है? सर्वश्रेष्ठ फिल्म नाटक की श्रेणी में किसको मिला है? तो द, अ, फैबलमैन्स को मिला है, है ना, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किस महिला क्रिकेटर को दिसंबर 2022 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? किसे मिला है? एशले गार्डनर को मिला है। कौन सी कंट्री की प्लेयर है? ऑस्ट्रेलिया कंट्री की प्लेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व हिंदी दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? बताइए कब मनाया जाता है? 10 जनवरी को मनाया जाता है। हर वर्ष 10 जनवरी को विश्व में हिंदी भाषा के प्रचार प्रसार के लिए जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से यह मनाया जाता है। इसके लिए निबंध प्रतियोगिताएं होती है स्कूल में, इसके साथ ही बहुत सारे कार्यक्रम भी आयोजित किए जाते हैं। इस वर्ष की हिंदी दिवस की थीम है हिंदी को जनमत की भाषा बनाना, बगैर उसकी मातृभाषा को महत्ता को भूले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव सेना के लिए बहरीन का आईएसए अवार्ड किसे दिया गया? किसे दिया गया है? नेपाली डॉक्टर है सैंडुक रोहित, इनको दिया गया है। देखिए सैंडुक रोहित को मानव सेवा के लिए बहरीन के सर्वोच्च नागरिक सम्मान आईएसए अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इस पुरस्कार में एक मिलियन डॉलर, डॉलर प्रमाण पत्र और एक स्वर्ण पदक शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? कौन सा राज्य है? केरल राज्य है। यह पूरी तरह से डिजिटल, अ, डिजिटल बैंकिंग वाला भारत का पहला राज्य है। नेक्स्ट है, किस भारतीय राज्य को जगह मिशन के लिए UN habitats world habitats award 2023 से सम्मानित किया गया है? किसे सम्मानित किया गया है? ओडिशा राज्य को सम्मानित किया गया है। देखिए ओडिशा ने राज्य की फाइव टी पहल जग्गा मिशन के लिए जीता है यूएन वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड्स 2023 में। इस मिशन के तहत, अ, 2724 मलिन बस्तियों में 100% घरों को पाइप के पानी के कनेक्शन प्रदान किए गए हैं, इसलिए इनको यह अवार्ड मिला है, यह अवार्ड मिला है। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत के सबसे तेज गेंदबाज कौन बने हैं? कौन बने हैं? उमरान मलिक बने हैं। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट है, सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? कौन बनी है? कैप्टन शिवा चौहान बनी है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, याद रखिएगा, विश्व के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन पर तैनात होने वाली पहली महिला है कैप्टन शिवा चौहान। इनको हार्दिक बधाइयां और शुभकामनाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? कौन बने हैं? दिनेश कुमार शुक्ला बने हैं। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दिनेश कुमार शुक्ला बने। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2023 के प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार कितने लोगों को दिया गया?
27 लोगों को दिया गया है। याद रखिएगा, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 10 जनवरी 2023 को सेवनटीन, अ, सेवेंटीथ प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के समापन सत्र पर 27 प्रवासी भारतीयों को प्रवासी, अ, भारतीय सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया है, है ना। याद रखिएगा, भारतीय सम्मान पुरस्कार, प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार कितने लोगों को दिया जाएगा? 27 लोगों को दिया जाएगा 2023 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में जानवरों के लिए भारत की पहली मोबाइल आईवीएफ लैब शुरू की गई है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, गुजरात। देखिए, केंद्रीय मंत्री हैं पुरुषोत्तम रूपाला ने असेंबली में पशुओं के लिए मोबाइल आईवीएफ लैब का उद्घाटन किया। केंद्रीय मंत्री रूपाला ने बताया कि यह भारत की पहली आईवीएफ मोबाइल इकाई है। इस इकाई की मदद से अमरेली के पशुओं को आईवीएफ तकनीक उपलब्ध कराने का काम शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूरो मुद्रा अपनाने वाला 20वां यूरोपीय देश कौन सा है? 20वां यूरोपीय देश है क्रोएशिया। देखिए, क्रोएशिया को 1 जनवरी 2023 से पासपोर्ट मुक्त शेंगन क्षेत्र में शामिल किया गया, जिसके बाद उसने यूरो को अपनी मुद्रा के रूप में अपना लिया। लगभग 40 लाख की आबादी वाले क्रोएशिया ने अपनी कूनो मुद्रा को अलविदा कह दिया है। पहले कूनो मुद्रा थी, अब यूरो मुद्रा है और ऐसा अपनाने वाला यह 20वां यूरोपीय देश है। इस पॉइंट को याद रखिएगा। वैसे जितने पॉइंट्स हम यहाँ पर कवर कर रहे हैं सारे पॉइंट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कहीं से भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस कंपनी ने भारत में अपने गर्ल्स फॉर टेक स्ट्रीम शिक्षा कार्यक्रम के विस्तार की घोषणा की है? किसने की है? मास्टर कार्ड ने की है। मास्टर कार्ड ने, ये कंपनी है, इसने भारत में अपने गर्ल्स फॉर टेक स्ट्रीम शिक्षा कार्यक्रम के विस्तार की घोषणा की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला three x platform पवन टरबाइन जनरेटर, जनरेटर रीन्यू पावर द्वारा किस राज्य में स्थापित किया गया? किस राज्य में किया गया है? कर्नाटक राज्य में। रीन्यू पावर ने कर्नाटक के, अ, गडग में भारत का पहला three x platform wind turbine generator स्थापित किया है। यह नए प-, पवन टरबाइन जनरेटर देश की पहली राउंड द क्लॉक नवीकरणीय ऊर्जा परियोजना का हिस्सा होंगे, जो पवन, सौर और बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली को जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के 78th ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? कौन बने हैं? कौस्तव चटर्जी बने हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, याद रखिएगा। 78th ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? कौस-, अ, कौस्तव चटर्जी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेंजामिन नेतन्याहू कौन सी बार इजराइल के प्रधानमंत्री बने हैं?
करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, छठी। छठवीं बार बने हैं इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के मशहूर फुटबॉलर पेले का निधन हो गया है? कौन से देश के हैं? ये है ब्राजील देश के मशहूर फुटबॉलर हैं पेले, हाल ही में इनका निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की सामाजिक कार्यकर्ता एलिडा गवेरा को पहला के आर गोरी अम्मा राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है? कहाँ के हैं? क्यूबा के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2023 में किस भारतीय को ग्लोबल लेवल पर दूसरी रैंक प्राप्त हुई है? क्या नाम है इनका? मुकेश अंबानी नाम है। इन्हें ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2023 में कौन सी रैंक प्राप्त हुई है? दूसरी रैंक प्राप्त हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़, राजस्थान और पंजाब के बाद किस राज्य ने हाल ही में सरकारी कर्मचारी के लिए पुरानी पेंशन योजना को फिर से शुरू किया है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन सी वाला, हिमाचल प्रदेश। देखिए ध्यान से सुनिएगा, जितने भी एक्स्ट्रा पॉइंट्स हम कवर करवा रहे हैं उनको ध्यान से आप सुनिएगा तो ये जितने भी क्वेश्चन है आपके बहुत ही अच्छी तरह से क्लियर होंगे। देखिए छत्तीसगढ़ ओपी, ओपीएस की घोषणा करने वाला पहला राज्य बना है। छत्तीसगढ़ ओपीएस की घोषणा करने वाला पहला राज्य है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने साल 2022 के मार्च में अपने बजट भाषण में पुरानी पेंशन बहाल करने की घोषणा की थी। इसके बाद झारखंड और राजस्थान ने भी पुरानी पेंशन स्कीम पर लौटने का ऐलान किया। पंजाब देश का चौथा राज्य है जिसने ओपीएस को बहाल करने की बात कही थी। पंजाब के बाद कौन सा देश है? पंजाब के बाद, सॉरी, कौन सा राज्य है? हिमाचल प्रदेश राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली हेल्थ वर्किंग ग्रुप मीटिंग का आयोजन किस शहर में किया गया? कहां पर किया गया है? तिरुवनंतपुरम में किया गया है। जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली हेल्थ वर्किंग ग्रुप मीटिंग का आयोजन कहां पर, कौन से शहर में? तिरुवनंतपुरम में किया गया। नेक्स्ट है, किस ब्रिटिश भारत को हाल ही में freedom of city London award से सम्मानित किया गया है? किस ब्रिटिश भारतीय को किया गया है? तो यह इनका नाम है मनीष तिवारी। मनीष तिवारी। इस अवार्ड के प्रमुख प्राप्तकर्ताओं में भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू भी शामिल है, याद रखिएगा। ये, अ, ब्रिटिश भारतीय हैं, इनको हाल ही में freedom of city London award से सम्मानित किया गया है। नाम है इनका मनीष तिवारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाले सबसे युवा बल्लेबाज कौन है? शुभम गिल है। सबसे युवा बल्लेबाज कौन है? शुभम गिल। न्यूजीलैंड के खिलाफ जारी पहले, अ, न्यूजीलैंड के खिलाफ जारी पहले वनडे में शुभम गिल ने दोहरा शतक जड़ा था। उन्होंने 87 गेंदों पर शतक पूरा किया था पहला, जिसके बाद उन्होंने 145 गेंदों में अपना पहला दोहरा शतक भी पूरा कर लिया था।
लास्ट में क्वेश्चन आप सभी लोगों से पूछा है जिसका आंसर आपको कमेंट करके बना, बताना है। क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के उपराष्ट्रपति बदारा, अ, अली यूसुफ का भारत में छोटी बीमारी के बाद निधन हो गया? कौन से देश के हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज के वीडियो में इतना ही। हमने सारे क्वेश्चन के आंसर आप लोगों को डिटेल में कवर करवाए हैं। यह इसका पार्ट फर्स्ट है, पार्ट सेकंड हम दूसरी वीडियो में कवर करवाएंगे, नेक्स्ट डे कवर करवाएंगे। सारे क्वेश्चन एक वीडियो में कवर करवाएंगे तो वीडियो काफी बड़ी हो जाएगी, तो आप ध्यान से देखिएगा। एक वीडियो में हमने 50 क्वेश्चंस कवर करवाए हैं, बचे हुए 50 क्वेश्चंस हम सेकंड पार्ट में कवर करेंगे। वहां पर भी सारे क्वेश्चन के आंसर आप लोगों को डिटेल में कवर करवाएंगे। तो जो, अ, जनवरी मंथ है उसके जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं सारे कवर हो जाएंगे और आपके आने वाले एग्जाम के लिए आपकी जो प्रिपरेशन है वो भी काफ़ी अच्छी हो जाएगी। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल पर ज़रूर जुड़े रहें, चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन आइकन पर ऑल प्रेस ज़रूर कर दें। आज के वीडियो में इतना ही, थैंक यू।